अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब कैसे हो? मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और आप लोगों को अच्छा रहना भी चाहिए। तो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे channel village girl Toyiba and Faizan में। तो दोस्तों, कल की ब्लॉग में मैंने आप लोगों को बताया ना, तो मैं babu ko leke जा रही हूँ, मतलब हम लोग जा रहे हैं babu ko leke doctor दिखाने शहर, क्योंकि babu का बीमारी ठीक नहीं हो रहा है, babu को वोमिटिंग हो रहा है, खाना नहीं खा पाता है, पेट ख़राब है। तो मतलब हम लोग जा रहे हैं शहर। और जो लोग मेरे चैनल पे आज नए हैं, कल का ब्लॉग देख लीजिए, आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगेगा और मतलब पता चलेगा आप लोगों को। और सब्सक्राइब नहीं किया आप जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। और दोस्तों, मैं babu को दिखा रही थी कि क्या क्या है ना, आज सवेरे सवेरे उठ गए क्योंकि doctor का टोकन लेना पड़ता है, जितने जल्दी जाएंगे उतने आगे ही टोकन आएगा। तो 9 बजे टोकन लेना है, 9 बजे से पहले जाना है। तो हम लोग उठ गए 7 बजे, babu भी मेरे साथ उठ गया है और 8 बजे हम लोग निकल गए। तो मैं दोस्तों यहाँ पे आप लोग को दिखा रही थी मेहंदी, कल का मेहंदी जब मतलब लगाया था ना, कंप्लीट नहीं हुआ था, उसके बाद सिस्टर ने रात को लगा के दिया पूरा। ये आप लोग को अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा कैसा लगाया मेरी सिस्टर ने मुझको मेहंदी। और babu इधर नहीं सो रहा है, babu को नींद आ रहा है, इधर उधर देख रहा है, गाड़ी पे आवाज़ हो रहा है। और गाड़ी पे ना दोस्तों गाना बज रहा था, तो मैं तभी बोल नहीं पाई और बोला नहीं, क्योंकि यूट्यूब में मतलब ऐसा एल्गोरिदम है कि गाना बजने से तो कॉपीराइट स्ट्राइक और कॉपीराइट आ जाएगा ना, तो इसलिए मैंने मतलब तब बोला नहीं, अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को मैं दिखा रही थी बार बार, मतलब ये दिखा रही थी babu को नींद आ गया, babu नहीं सो रहा है। तो हम लोग जा रहे हैं और हमारे साथ है ड्राइवर भैया और आगे हबी, और babu मेरे पास बैठा हुआ है, हबी के पास नहीं जा रहा है क्योंकि मतलब अभी मतलब babu को नींद है ना, और babu ऐसे ऐसे कर रहा है कि मतलब अब नहीं जाना है babu को। और हम लोग रुक गए यहाँ पे, मतलब ड्राइवर भैया रुके हैं पेट्रोल डालने के लिए गाड़ी पे। तो babu इधर, babu को मैंने चप्पल नहीं लगाया क्योंकि जल्दी जल्दी निकालना था ना, और babu को तो ऐसा लग रहा था कि मतलब निकलो निकलो घर से निकलो, अगर निकलना है तो निकलो वरना मुझे सुला दो। और पता नहीं कैसे छोटे बच्चों को मतलब पता चल जाता है, कोई कपड़ा अगर नया लगाओ तो उनको पता चल जाता है कि आप लोग मतलब कहीं पे बाहर जाने वाले हैं हम लोग, तो वो लोग ही सोचते हैं कि हाँ निकलेंगे घूमेंगे, अच्छा लगता है ना बच्चों को भी। और टेंथ ट्वेल्थ मंथ के बच्चे तो ऐसे समझ लेते होंगे शायद, babu तो समझता है, मतलब थोड़ा थोड़ा ऐसा लगता है। मैं जब मतलब रेडी हो जाती हूँ पहले तो babu को लगता है कि मुझे भी ले जाओ, मुझे भी ले जाओ। मैं ऐसे ही मतलब babu के साथ कभी कभी करती हूँ कि रख के babu को मैं मतलब थोड़ी देर जाती हूँ, क्या करता है babu देखती हूँ, babu मतलब ऐसा करता है मुझे ले जाओ, मुझे ऐसा थोड़ा थोड़ा रोने लगता है। तो दोस्तों मैंने सोचा कि babu का चप्पल लगा दूँ, बाबी babu मतलब थोड़ा सा स्टेबल हुआ है कि हाँ अभी मैं तो जा रहा हूँ, कोई तो मुझे मतलब गाड़ी से नहीं निकालेगा, तो मतलब नहीं रो रहा था, तंग नहीं कर रहा था। तो मैंने babu को चप्पल लगा दी, आप लोग देख सकते हो। मैंने बैग पे लाया है, मतलब एक्स्ट्रा पैंट लाया है, एक तीन चार निकल लिया है और एक हगिस लिया था और एक टी शर्ट लिया था babu का जो स्लीवलेस होता है अगर गर्मी लगेगा तो, क्योंकि आज बहुत मतलब मौसम बारिश जैसा बना हुआ है, शायद आगे बारिश आ सकता है।
आप लोग देखिए, ब्लॉग में बने रहिए तो आप, मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। और बाबू इधर देख रहा था, कितना क्यूट सा लग रहा है। तो मैं वही मतलब बाबू का चप्पल लगा रही थी और बाबू से मतलब ऐसे ही प्यार कर रही थी। और बाबू का बहुत ज़्यादा नींद आ चुका है, आप लोग देख सकते हैं बाबू अंगड़ाइया ले रहा है। और दोस्तों आप लोगों को मेरा चेहरा देख के ऐसा लग रहा हो कि, कि मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ, दुखी हूँ। हाँ सच में मैं सैड हूँ, दुखी हूँ, क्योंकि ना मेरा मतलब कॉलेज का एग्ज़ाम होने वाला है ऑनलाइन और उसका मुझे कुछ अच्छे अच्छे से पता नहीं चल रहा है, क्योंकि नोटिस दिया है, नोटिस में समझ में आ रहा है पर कैसे मतलब असाइनमेंट बेस्ड ऐसा एग्ज़ाम होगा बोला है, पर कैसे, तो मतलब मेरा सब्जेक्ट चार है, वो चार दिन में होगा या एक दिन एक असाइनमेंट से मतलब चार सब्जेक्ट हो जाएगा या चार असाइनमेंट बनाना पड़ेगा, वही समझ में नहीं आ रहा है। और मतलब कोई दोस्त नाम के दोस्त है पर काम के नहीं है, मतलब अच्छे से कोई समझा नहीं रहा है, मैं समझ नहीं पा रही हूँ। और मतलब ऐसा है कि कल कल दस तारीख है ना, कल एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा हम लोग के कॉलेज के साइड से, और मुझे अभी तक कुछ पता नहीं चल रहा है, तो मैं बहुत ज़्यादा इसलिए सैड हूँ। और दोस्तों मैंने सोचा कि आप लोग का शेयर कर दूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ। आप लोग को लग रहा हो कि क्यों सैड हूँ, बाबू के लिए भी सैड हूँ, बाबू बीमार है और इसके वजह से ही सैड हूँ। मतलब मैं कॉलेज में जा नहीं पा रही हूँ, खबर नहीं ले पा रही हूँ और दोस्त नहीं है, तो आप लोग समझ सकते हैं। और मैं आप लोग को दिखा रही थी ना, मैं बा, मैंने बाबू को सुला दिया, ऊपर से मतलब रोशनी आ रही थी, बाबू बाबू को रोशनी से मतलब रोशनी में नींद नहीं आता है, तो मैंने दुपट्टे से बाबू को मतलब ढक दिया था, तो बाबू सो गया। उसके बाद सोने के बाद मैं आप लोग को दिखा रही थी, यह बाबू सो गया है और दुपट्टे।
तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं शहर बाबू को लेके doctor दिखाने। बाबू इधर सो रहा है, आप लोग देख सकते हो। और हबी गए हैं उधर नंबर लेने, टोकन लेने doctor का, कितना नंबर है देखते हैं, आगे दिखाएंगे आप लोग को, बोलेंगे। तो चलिए दोस्तों। तो दोस्तों इधर टोकन लिया जा रहा है, ये देखिए लाइन में है, अभी इधर लाइन में टोकन ले रहे हैं। तो मैं यहाँ पे खड़ी हुई बाबू को लेके। तो दोस्तों हम लोग का टोकन लेना हो गया है। टोकन का नंबर सोलह है, सिक्सटीन नंबर। और मैंने हड़बड़ी में घर से निकलते वक्त कुछ नहीं खाया था, तो मैं कुछ खाने जा रही हूँ। और बाबू उसके अब्बू के पास है इधर, तो जा रहे हैं। तो मैं जा रही हूँ अभी होटल, कुछ मिलता है क्या पुलाव वुलाव ये सब, इसमें से कुछ खा लूँगी। तो चलते हैं दोस्तों।
और दोस्तों मैं यहाँ पे होटल पे आ गई हूँ और होटल पे मतलब मैं मतलब बोल नहीं पाई क्योंकि लोगों की वजह से नहीं, यहाँ पे गाना चल रहा है ना, तो आ, आप लोगों को मैंने पहले बताया है कॉपीराइट आ जाएगा, तो इसलिए मैं बात नहीं कर पा रही थी। और बाबू हबी के पास उधर मतलब आप लोग देख सकते हैं, मैं आप लोग को दिखा रही थी। तो बाबू मतलब मैं बाबू को लेकर अगर खाऊंगी ना तो झपटा मार देगा, तो इसलिए मैं मतलब babu को हबी के पास दिया है। और दोस्तों मैं आप लोग को बोल रही थी मैं पुलाव खा रही हूँ, आप लोग भी खाइए मेरे साथ। और इधर ग्रीन चटनी दी हुई है, ये मोमो का चटनी है। हम लोग ना इस होटल से पहले हम लोग जब एच एस में थे ना तो हम लोग यहाँ सिटी पे रेंट लेके हम लोग कॉलेज में पढ़ते थे, तब हम लोग यहाँ से मोमो ले जाते थे। तो हम लोग को पता है ये अंकल का दुकान का जो ग्रीन चटनी है मोमो का है, तो बहुत अच्छा है, टेस्टी है। वही मैं पुलाव के साथ खा रही हूँ, आप लोग भी मेरे साथ खाइए। और बाबू मतलब रो रहा था तो हबी बाबू को लेके बाहर गए हैं। और मैं आप लोगों को बोल रही थी पर गाना की वजह से म्यूट करना पड़ा, मतलब अंकल जी को पैसा देना है। और अभी
तो दोस्तों मैं होटल से मतलब खाना खा के निकल चुकी हूँ और ये ठंडा पानी, और अभी doctor दिखाना है, साढ़े बारह बजे बोला है, तो अभी क्या करना है, अभी तो बज रहा है दस बज रहा है, तो देखते हैं क्या करना है। इतने देर तक तो यहाँ पे नहीं बैठेंगे।
तो मैं गाड़ी पे आ गई और गाड़ी पे आके भी म्यूट करना पड़ा क्योंकि गाड़ी में गाना चल रहा था, भैया गाना बजा रहे थे, तो मैं उनको तो डिस्टर्ब नहीं कर सकती कि मत गाड़ी चलाओ। और बाहर बात कर रहे थे कि पार्क किया था ना, तो पार्किंग वाले भैया से बात कर रहे थे कि जो मतलब हम लोग जा रहे हैं थोड़ी देर बाद में आएंगे। तो पार्किंग के भैया बोल रहे थे कि अभी मतलब जो पार्किंग का उसका पैसा दे दो। तो भैया बोल रहे थे कि ड्राइवर भैया बोल रहे कि हाँ मैं आके देता हूँ। तो पार्किंग वाले भैया बोल रहे थे नहीं दे के चले जाओ, आप लोग आओगे या नहीं, मतलब वो ऐसा ही मतलब विश्वास नहीं कर रहे थे। तो हम लोग तो आएंगे ना, वो थोड़ा सा बाहर घूम के, तो वही आधा दे के गए। तो वही मैं बोल रही थी कि नहीं, उनसे बोल रहे थे हम लोग टोकन करके जा रहे हैं, हम लोग doctor दिखाने आएंगे फिर से। और बाबू आप लोग को दिखा रही थी ना, बाबू का कपड़ा मैं उसे खींच रही थी क्योंकि बाबू इतना ज़्यादा पतला हो चुका है ना, बाबू तो बड़ा हो रहा है पर ऐसा लग रहा है कि बाबू का कपड़ा बड़ा हो रहा है, बाबू बड़ा नहीं हो रहा है, क्योंकि बाबू बीमार होने के बाद इतना ज़्यादा पतला हो चुका है। बाबू का छोटा जो कपड़ा पहले का है अभी टाइट होना चाहिए था, अभी ढीला हो रहा है, मैं वही ठीक कर रही थी। और बाबू के साथ प्यार कर रही है, आप लोग देख सकते। और दोस्तों हम लोग तो अभी doctor आने में बहुत ज़्यादा टाइम है ना, तो हम लोग आए हैं मॉल पे। और मैं आप लोग को दिखा रही थी कटोरी ट्रायंगल शेप का अच्छा लग रहा है, अलग-अलग शेप का अलग-अलग कटोरी दिखा रही थी मैं आप लोग को। और ये बोतल देखिए कैसा मतलब पतला सा, ऐसा मतलब ऐसा लग रहा था कि मेरे जैसे पतला सा है, मैं वही आप लोग को दिखा रही थी। और मैं यहाँ पे बर्तन देख रही थी। और ये वाइट वाला जो ग्लास है ना, ये शरबत का सेट मुझे ये लेना है, मैं एक दिन लूँगी, आप लोग को दिखाऊंगी, कभी लूँगी ये वाला, मैं वही देख रही थी। बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे मग जैसा। और मैं इधर देख रही हूँ तो बाबू को लेके नहीं देख सकती, तो बाबू को मैंने हबी के पास दिया है। बाबू को लेके हबी उधर इधर उधर घूम रहे हैं और बाबू को चीज़ें दिखा रहे थे। तो मैंने पता नहीं बाबू क्या कर रहा है, हबी के साथ है। और मैं आप लोग को ये दिखा रही थी कप का सेट बहुत सुंदर है ना, वाइट में छोटा-छोटा प्रिंट है और इसका प्लेट भी है। मुझे मतलब ऐसा मेरे पास है कप सेट सी, मतलब बिना प्लेट के, तो मैं वही देख रही थी प्लेट वाला है, तो उसका प्राइस देख रही थी और मैं आप लोग को दिखा रही थी। और ये थाली मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा है ना, प्रिंट है और कलर सुंदर सुंदर शेप अलग अलग। ये छोटा सा ट्रे मैं आप लोग को दिखा रही थी।
और दोस्तों मैं यहाँ पे आ गई हूँ मतलब खिलौने के सेक्शन में, बाबू के लिए खिलौने देख रही हूँ, कुछ मिलता है बाबू के मतलब खेल खेलने के लिए, क्योंकि बाबू तो अभी ऐसे ऐसे चीज़ों से खेलता है, डब्बा, बोतल, उसको समझ में नहीं आता है कौन सा खिलौना है, कौन सा क्या है। तो वही ऐसा मतलब देख रही थी। ये सब तो मेरे से, मेरे पास है पहले से, ये कार से तो अभी बाबू को नहीं समझ में आएगा। ट्रांसपेरेंट कार मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, मैं ऐसे ही चला के देख रही थी। और मैं आगे देख रही थी मतलब खिलौना कुछ ऐसा नहीं मिला बाबू के लिए, जो इधर है तो पहले से बाबू के पास है। और मैं आप लोगों को दिखा रही थी, यहाँ पे ये मैं सेट देख रही थी बारबी का किचन सेट पूरा मतलब ऐसा था। तो वही मैं ऐसे ही देख रही थी पिंक कलर का। और इधर मैं ढूंढ रही थी कुछ कपड़ा मिलता है क्या, तो इधर तो बॉयज़ का कपड़ा है, लड़के का कपड़ा कुछ नहीं है। तो मैं दूसरे सेक्शन में जा रही हूँ ढूँढने के लिए। तो यहाँ पे मुझे अच्छे अच्छे मतलब फ्रॉक, गाउन भी बोल सकते हो दिखा, वही मैं आप लोग को दिखा रही थी। ग्रीन वाला पूरा लॉन्ग है, बहुत अच्छा लगा था मुझे ये, तो मैं आप लोग को दिखा रही थी। और दूसरा मैं मतलब देख रही थी ये पीच कलर का, ये ये थोड़ा सा शॉर्ट है, इसे मतलब नीचे लेगिंग्स डाल के पहन सकते हैं, अच्छा लगेगा। और दूसरा भी है बहुत सारा, मैंने देखा था ग्रीन, पीच, ये पिंक, येलो, और ये भी मतलब ये जो येलो है ना, ये फ्रंट में पीछे कर दिया था, ये फ्रंट इधर इलास्टिक लगा हुआ है और ये रफल रफल सा थोड़ा सा मतलब ऐसे था, बहुत सुंदर था ये भी फ्लोरल और बहुत पतला सा उसका कपड़ा था, गर्मी में पहनने में बहुत अच्छा लगता है। और मैं वही देख रही थी कोई अच्छा लगता है तो मैं ख़रीदूँगी, लॉन्ग भी लेने से होगा और शॉर्ट थोड़ा सा शॉर्ट होने से तो लेगिंग से भी डाल सकती हूँ, अच्छा है। और लॉन्ग स्लीव भी है, वही मैं देख रही थी, उधर टॉप्स टॉप्स लगा हुआ था तो मैं अभी को दिखा रही थी। और मैं ये देख रही थी ना, आप लोगों को दिखा रही थी, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है ना, रेड मेरा फेवरेट कलर है, तो वही पूरा इस मतलब यहाँ पे एक जुड़ी है, मतलब रैक जैसा है, तो यहीं पे मैं बाबू के टी शर्ट देख रही थी। सभी मतलब
लगभग सभी मतलब रेड में थे। तो ये मैं अभी को दिखा रही थी, ये पीच में है, ये लेना है क्या, तो अभी बोल रहे थे नहीं ये कपड़ा मोटा सा है, अगर ख़रीदने के बाद बाबू को पहनाएंगे नहीं तो ख़रीदने का कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि बाबू को बहुत ज़्यादा गर्मी लगता है और गर्मी के गर्मी में तो ये मोटा सा कपड़ा बाबू पहनेगा ही नहीं। तो वही बोल रहे थे कि कोई मतलब इस डिज़ाइन में कोई पतला सा कपड़ा मिलता है तो ऐसा देखो, तो मैं वही देख रही थी और मुझे मिल नहीं रहा था, सभी ऐसे ही कपड़ा दिख रहा था। और दूसरा कलर मैं ढूंढ रही थी रेड। और दोस्तों ये ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो ये मैं पार्ट वन रखती हूँ और पार्ट टू मैं बनाऊंगी, डालूंगी, आप लोग देखेगा ज़रूर। पार्ट टू में आप लोग को पता चलेगा बाबू का doctor दिखाया, doctor मिले, दवाई लिया और क्या बीमारी हुआ मैं आप लोग को बताऊंगी। और बाबू के लिए कुछ ख़रीदा है क्या पार्ट टू में दिखाऊंगी आप लोग को। तो दोस्तों ये पार्ट मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ, मिलते हैं पार्ट टू में। बाय बाय दोस्तों।